हाय, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं हमारा स्पेशल प्रोग्राम तारीख। इसमें हम सुनाते हैं उस तारीख से जुड़ी इंटरनेशनल कहानियां। आज 14 दिसंबर है। इस तारीख से जुड़ा किस्सा एक अविश्वसनीय और अभूतपूर्व यात्रा का है। ये South Pole यानी दक्षिणी ध्रुव पर इंसान के पहुंचने की कहानी है। हमारी धरती गोलाकार है, उसके दो ध्रुव हैं, उत्तरी और दक्षिणी। अंग्रेजी में उनको north pole और South Pole कहते हैं। दोनों ध्रुव पृथ्वी के आखिरी छोर हैं, यानी उससे आगे कुछ भी नहीं। लंबे समय से ही इंसानों के बीच होड़ चली वहां पहुंचने की, इतिहास में अपना नाम दर्ज कराने की, लेकिन ये इतना भी आसान नहीं था। 19वीं सदी में नॉर्वे में एक खोजी हुए Roald Amundsen. 1872 में ऑस्लो में उनका जन्म हुआ था। उन्होंने धरती के अनछुए और दुर्गम हिस्सों पर सबसे पहले पहुंचने का सपना पाला। जब 25 साल के हुए वो अंटार्कटिका में कदम रखने वाले पहले इंसान बन चुके थे। 1906 में उन्होंने अटलांटिक और प्रशांत महासागर को जोड़ने वाली नॉर्थ वेस्ट पासेज को भी भेद दिया। यूरोपियन जहाजी 15वीं शताब्दी से यहां पहुंचने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन कभी कामयाब नहीं हो पाए थे। कई बार तो ऐसा हुआ कि खोजी दल बर्फीले तूफान में फंसकर रह गए, उनका कभी पता ही नहीं चल सका। नॉर्थ वेस्ट पासेज के सफर ने Amundsen को काफी भरोसा दिया। उन्होंने अपना नया नया लक्ष्य बनाया, north pole की यात्रा। उस वक्त तक north pole इंसान की पहुंच से दूर था। Amundsen ने फंड इकट्ठा किया, अपनी टीम बनाई। उनकी यात्रा बस शुरू ही होने वाली थी कि एक खबर ने उनका सपना तोड़ दिया। उन्हें पता चला कि अमेरिकी खोजी Robert peary और उनकी टीम north pole पर पहुंचने में सफल हो चुकी है। ये एक झटके की तरह था, लेकिन Amundsen ने अपनी तैयारी जारी रखी। जून 1910 में वो north pole के लिए निकले और बीच में ही अपना प्लान चेंज कर लिया। इसकी जानकारी किसी को नहीं थी कि Amundsen कहां जा रहे हैं, उनकी टीम को भी नहीं। उन्हें इसका पता तब चला जब जहाज अंटार्कटिका पहुंचा। Amundsen ने South Pole पर पहुंचने का इरादा किया था। South Pole तब तक अछूता बचा हुआ था। हालांकि उसी वक्त ब्रिटिश खोजी रॉबर्ट स्कॉट, ये उनका नाम था, अपनी टीम के साथ इसी मिशन पर निकले हुए थे। उनके पास बेहतर संसाधन थे, मोटर ट्रैक्टर, मंचूरियन टट्टू और साइबेरियन कुत्ते भी थे। वहीं Amundsen पूरी तरह से स्लेज कुत्तों पर निर्भर थे। दोनों कई महीनों तक अपने बेस कैंप में बंद रहे। मौसम खुलने का नाम ही नहीं ले रहा था। कभी कभी तो टेम्परेचर -68 डिग्री तक पहुंच जाता था। अक्टूबर 1911 में मौसम थोड़ा साफ हुआ तो Amundsen ने अपना सफर शुरू किया। 2 हफ्ते बाद रॉबर्ट स्कॉट भी अपने बेस कैंप से आगे बढ़े। उस दुर्गम इलाके में स्कॉट और Amundsen के बीच दिलचस्प रेस चल रही थी, कौन अपना झंडा पहले फहराने में कामयाब होता है। जैसे जैसे वो आगे बढ़े, मौसम और हालात उनकी परीक्षा लेने के लिए तैयार बैठे थे।
Amundsen की टीम स्लेज डॉग्स के सहारे आगे बढ़ गई। उनके सामान का भार भी इन कुत्तों ने संभाल लिया था। इससे यह हुआ कि उनके लोगों के बीच जो एनर्जी थी वो बची रही। Amundsen को मौसम का भी साथ अच्छा मिला। हर नए दिन के साथ उनकी दुख-दुखी बढ़ती जा रही थी। Amundsen ने डायरी में लिखा, मेरी हालत क्रिसमस का इंतजार करते बच्चे जैसी है, उसे बिल्कुल नहीं पता होता कि आगे क्या होने वाला है। ये इंतजार 14 दिसंबर 1911 को खत्म हो गया। Roald Amundsen South Pole पर पहुंच चुके थे। पहुंचने के बाद उन्होंने नॉर्वे का झंडा लगाया, सिगार फूंके और तस्वीरें खिंचवाईं। Roald Amundsen इतिहास रचने में कामयाब हो चुके थे। कुछ दिनों तक South Pole पर कैंप लगाने के बाद Amundsen वापस मुड़े। अगले साल जनवरी के आखिर में Amundsen और उनकी टीम सही सलामत अपने बेस कैंप पहुंच गए। रॉबर्ट स्कॉट का क्या हुआ? उनके मोटर ट्रैक्टर रास्ते में ही टूट गए। कई टट्टू इतने कमजोर हो गए कि उनको आगे बढ़ना मुश्किल हो गया, उनको गोली मारनी पड़ी। स्कॉट की टीम को सामान अपने कंधों पर लेकर चलना पड़ा। जब 17 जनवरी 1912 को स्कॉट South Pole पर पहुंचे, वहां उन्हें नॉर्वे का झंडा और Amundsen के कैंप के निशान मिले। रॉबर्ट स्कॉट ने अपनी डायरी में दर्ज किया, ये जगह अजीब है और भयावह भी। अगर हम यहाँ सबसे पहले नहीं पहुंचे तो इतनी मेहनत का कोई मोल नहीं है। वो वाकई अजीब जगह थी। जब स्कॉट अपनी टीम के साथ लौटने लगे, मौसम अचानक बदल गया, तापमान नीचे गिरने लगा, ठंड असहनीय होती गई, उनका शरीर भी कमजोर हो गया था। टीम मेंबर्स एक एक करके बीमार पड़ने लगे और उनकी मौत होने लगी। इससे उनके लौटने की रफ्तार धीमी हो रही थी, निराशा हावी होने लगी थी। फिर भी उन्होंने अपनी कोशिशें जारी रखी। जब वो अपने बेस कैंप से महज 20 किलोमीटर दूर थे, भयानक तूफान उठा। ये आखिरी चोट थी। स्कॉट ने आखिरी बार लिखा, ये बहुत ही दयनीय है, पर मुझे नहीं लगता कि मैं अब आगे और कुछ लिख पाऊंगा। उसी रोज अंतिम बचे तीनों सदस्य अपनी अंतिम यात्रा पर निकल गए। उनकी लाश 1912 के अंतिम महीनों में जाकर मिली। भले ही रॉबर्ट स्कॉट South Pole पर सबसे पहले पहुंचने में कामयाब नहीं हो पाए, पर ब्रिटेन में उन्हें हीरो का दर्जा दिया गया। उनकी जीवटता और बलिदान आने वाली पीढ़ियों के लिए उदाहरण बन गई। Amundsen तब तक सुरक्षित अपने घर पहुंच चुके थे। वो कई हिस्सों में लेक्चर टूर पर गए। 1918 में उन्होंने शिपिंग का कारोबार शुरू किया। कारोबार सफल रहा, लेकिन Adventure की आदत नहीं छोड़ी। North pole अभी तक उनके मन से नहीं उतरा था। कई बार उन्होंने north pole को उड़कर पार करने की कोशिश की। 1926 में वो इसमें कामयाब भी हुए। 1928 में एक बचाव अभियान के दौरान Amundsen का प्लेन क्रैश कर गया। इस दुर्घटना में उनकी मौत हो गई। नवंबर 1956 में South Pole पर परमानेंट रिसर्च स्टेशन की स्थापना हुई। इसका नाम रखा गया Amundsen Scott South Pole research station. आज की तारीख में बस इतना ही। नई तारीख, नए किरदार, नए किस्सों के साथ फिर होगी मुलाकात। शुक्रिया।